आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में पंद्रह मीटर से ऊंचे सभी भवनों के लिए प्राप्त करना अनिवार्य होगा अग्नि सुरक्षा प्रमाण पत्र। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की घोषणा, शिवपुरी को बनाया जाएगा नगर निगम। इंदौर में होने जा रहे प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के दूसरे दिन प्रधानमंत्री NARENDRAMODI होंगे शामिल। और राष्ट्रीय गुड गवर्नेंस इंडेक्स में मध्यप्रदेश देश में प्रथम स्थान पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से केंद्रीय सचिव वी श्रीनिवास ने की मुलाकात। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में अब 15 मीटर से ऊंचे सभी भवनों को अग्नि सुरक्षा प्रमाण पत्र लेना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए अग्निशमन अधिकारी भी तय किए गए हैं। राज्य शासन के जारी नियम के अनुसार आवासीय, धार्मिक और सामुदायिक भवनों को छोड़कर एक तल पर 500 स्क्वायर मीटर से अधिक क्षेत्रफल में बने सभी भवन, होटल और 50 बिस्तर से अधिक अस्पताल शामिल किए गए हैं। अनुमोदित सेफ्टी प्लान के अनुसार ऊर्जा विभाग द्वारा जारी विद्युत सुरक्षा प्रमाण पत्र प्राप्त करने के बाद भवन के लिए फायर सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा, जिसकी अवधि तीन वर्ष रहेगी। पूर्व से बने भवनों के लिए अग्निशमन अधिकारी द्वारा आवेदन प्राप्ति के एक माह के भीतर फायर प्लान का अनुमोदन किया जाएगा। निर्धारित दो माह की समयावधि में यदि भवन स्वामी अथवा भवन संचालक द्वारा फायर प्लान तैयार कर अग्निशमन प्राधिकारी के समक्ष प्रस्तुत नहीं किया जाता है तो बकाया समय का प्रतिदिन पांच सौ रुपये की दर से और एक वर्ष के बाद एक हजार रुपये प्रतिदिन की दर से दंड लगेगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है कि शिवपुरी को नगर निगम बनाया जाएगा। कल शिवपुरी में जनसेवा अभियान में संभाग स्तरीय स्वीकृति पत्र वितरण कार्यक्रम में शामिल होते हुए उन्होंने मंच से 135 करोड़ रुपए से अधिक के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि जनप्रतिनिधि अधिकारी, कर्मचारी सभी की ड्यूटी है कि वह जनता की बेहतर सेवा करें। उन्होंने कार्य में लापरवाही बरतने पर शिवपुरी के सीएमओ और राशन में गड़बड़ी पाए जाने पर पिछौर के कनिष्ठ आपूर्ति अधिकारी को निलंबित करने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार का एक ही लक्ष्य है, विकास और जनता का कल्याण। केंद्रीय नागर विमानन और इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि आगामी समय में माधव नेशनल पार्क में तीन शेर आने वाले हैं। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा भोपाल में दूरसंचार अधोसंरचना एवं आर्थिक विकास एक युगल दृष्टिकोण इस विषय पर एक दिवसीय सेमिनार किया गया। सेमिनार में TRAI chairman doctor P D Vaghela ने कहा, देश में आधुनिक 5G सेवाएं शुरू हो चुकी हैं।
और आने वाले एक दो वर्षों में 5G network का तेजी से विस्तार होगा। उन्होंने कहा कि इस नई तकनीक के उपयोग से प्रत्येक क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति देखने को मिलेगी। उन्होंने बताया कि 5G network विकसित करने के लिए विभिन्न केंद्रीय संस्थानों, राज्य और नगर पालिका के प्राधिकरणों के बीच स्ट्रीट फर्नीचर के बुनियादी ढांचे को साझा करने के उद्देश्य के साथ ट्राई ने Bhopal smart city, GMR international airport New Delhi, Deendayal port Kandla और नम्मा मेट्रो बेंगलुरु में पायलट परियोजनाओं की शुरुआत की है। डॉक्टर वाघेला ने कहा कि भारत 120 करोड़ मोबाइल और वायरलाइन उपभोक्ताओं के साथ विश्व में दूसरा सबसे बड़ा टेलीकॉम नेटवर्क है। सोमवार से प्रारंभ हो रहे मध्यप्रदेश विधानसभा के शीतकालीन सत्र के मद्देनजर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को सत्र की तैयारियों के संबंध में आवश्यक निर्देश दिए। विधानसभा का पांच दिवसीय शीतकालीन सत्र 19 दिसंबर से प्रारंभ होगा। इस दौरान विधायी कामकाज भी पूर्ण किए जाएंगे।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर में 8 से 10 जनवरी तक आयोजित होने जा रहे प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन और 11 और 12 जनवरी को ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने कहा कि यह कार्यक्रम प्रवासी भारतीय विभाग और उद्योग विभाग के ही कार्यक्रम नहीं है, बल्कि इन्हें सुचारू रूप से संपन्न किए जाने का दायित्व सभी संबंधित विभागों का है। उन्होंने कहा कि इन, दिन, इन दोनों सम्मेलनों के लिए इंदौर के साथ ही प्रदेश के विभिन्न स्थानों को सुसज्जित और आकर्षित करने का कार्य किया जाएगा। बैठक में बताया गया कि सम्मेलन के दूसरे दिन 9 जनवरी को प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इंदौर आएंगे। श्री मोदी इस दिन डिजिटल प्रदर्शनी का उद्घाटन करेंगे। तीसरे दिन 10 जनवरी को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार का वितरण करेंगी। केंद्रीय इस्पात और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते ने कल भोपाल में चौदहवें जनजातीय युवा आदान प्रदान कार्यक्रम का उद्घाटन किया। यह आयोजन नेहरू युवा केंद्र संगठन द्वारा गृह मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग से 22 दिसंबर तक किया जा रहा है। इस अवसर पर राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते ने कहा कि जनजातीय समाज लोक परंपराओं और अपनी विशेषताओं के लिए जाना जाता है। मध्यप्रदेश में विविध, समृद्ध और गौरवशाली जनजातीय विरासत है, जिसका न केवल संरक्षण व संवर्धन किया जा रहा है, अपितु जनजातीय क्षेत्रों के समग्र विकास और जनजातीय वर्ग के कल्याण के लिए निरंतर कार्य किए जा रहे हैं। उन्होंने हिंदी सहित भारतीय भाषाओं के संवर्धन और संरक्षण की भी बात कही।
नेहरू युवा केंद्र के राज्य निदेशक डॉक्टर सुरेंद्र शुक्ला ने बताया कि कार्यक्रम में देश भर से पांच राज्यों के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों से चयनित 250 से अधिक युवा भाग ले रहे हैं। कार्यक्रम में शुभम चौहान और उप निदेशक अरविंद श्रीधर शामिल हुए। केंद्रीय सचिव प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत वी श्रीनिवास ने कल भोपाल में बताया कि राष्ट्रीय गुड गवर्नेंस इंडेक्स में मध्यप्रदेश देश में प्रथम स्थान पर है। उन्होंने यह जानकारी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात के दौरान दी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि स्वस्थ प्रतियोगिता लोकतंत्र की ताकत है। सीएम हेल्पलाइन, जनसुनवाई और समाधान ऑनलाइन जनता से जुड़ने, उनकी समस्याओं के समाधान और सुशासन के सशक्त माध्यम हैं। इन गतिविधियों में जिलों में परस्पर प्रतियोगी भाव से जनता को अधिक राहत मिलती है। केंद्रीय सचिव वी श्रीनिवास ने कहा कि नागरिकों को ई सर्विसेज उपलब्ध कराने में मध्यप्रदेश देश में चौथे स्थान पर है। सीएम हेल्पलाइन की लोकप्रियता को देखते हुए अन्य राज्यों में इसका क्रियान्वयन सुनिश्चित करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार सीएम हेल्पलाइन की प्रक्रिया के दस्तावेजीकरण के लिए इच्छुक है। बुलेटिन में अब कुछ समाचार संक्षेप में। स्कूल शिक्षा विभाग एवं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल द्वारा राष्ट्रीय बाल रंग कार्यक्रम 18 और 19 दिसंबर को आयोजित किया जा रहा है। इंदौर में अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन आज से प्रारंभ हो रहा है। दो दिवसीय इस सम्मेलन में New Zealand, Canada, United Kingdom, Japan सहित दस देशों के प्रतिभागी शामिल हो रहे हैं। गुना में खेलों के प्रति युवाओं में जागरूकता पैदा करने, खेल को सर्वसुलभ बनाने और प्रतिभावान खिलाड़ियों को पहचान करने के लिए जिला स्तरीय मुख्यमंत्री कप खेल प्रतियोगिता बालक और बालिका वर्ग में हुई। हरदा में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सेक्टर सुपरवाइजर्स को मुख्यमंत्री बाल आरोग्य संवर्धन कार्यक्रम के संबंध में प्रशिक्षित किया गया। अशोकनगर में कल मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान अंतर्गत हित लाभ वितरण कार्यक्रम में चार हजार एक सौ छत्तीस पात्र हितग्राहियों को विभिन्न योजना अंतर्गत स्वीकृति पत्र वितरित किए गए। मंदसौर जिले के कलेक्टर गौतम सिंह ने कल राजस्व अधिकारियों को राजस्व वसूली समय सीमा में पूर्ण करने के निर्देश दिए। विकास खंडों में शेष रह गए आयुष्मान कार्ड बनाए जाने पर जोर दिया गया। और प्रदेश में होमगार्ड की भर्ती में आयु सीमा 30 वर्ष से बढ़ाकर 35 वर्ष कर दी गई है। पहले चरण में 950 पदों पर भर्ती की जा रही है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में 15 मीटर से ऊंचे सभी भवनों के लिए प्राप्त करना अनिवार्य होगा अग्नि सुरक्षा प्रमाण पत्र। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की घोषणा, शिवपुरी को बनाया जाएगा नगर निगम। इंदौर में होने जा रहे प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के दूसरे दिन प्रधानमंत्री NARENDRAMODI होंगे शामिल। और राष्ट्रीय गुड गवर्नेंस इंडेक्स में मध्यप्रदेश देश में प्रथम स्थान पर, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से केंद्रीय सचिव वी श्रीनिवास ने की मुलाकात। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।